Assalamu alaikum, उमीद करता हूँ कि सब खेरियत से होंगे Any guesses कि कौन से ऐसा lens है जो कि इस वक का हमारे पाकिसानी मार्केट में सबसे चीपस lens है Yes, any guesses? Let's find out कि आपका guess ठीक है या नहीं और साथ ही साथ हम इस वीडियो में अनाउंस करेंगे कि हमारे Last Free Giveaway में वो कौन से ऐसे दो विनर्स है जिनको वो Free Giveaway मिलने वाला है So this is the Yongnu 50mm 1.8 और ये इस वक का पाकिस्तानी मार्केट में सबसे चीपस lens है Now it's time to open this Yongnu YN 50mm 1.8 lens देखे है कि क्या ये Chinese clone हमारी expectations के मताबिक है या नहीं It's pretty good I think मेरी expectation के मताबिक जो मैंने expect किया था के शायद बहुत ही गंदा material होगा और structure भी बहुत अजीब सा होगा लेकिं ऐसा कुछ नहीं है It looks very good and decent The thing which is noticeable that कि ये 50mm lens exact copy है Canon के 50mm 1.8 lens की मतलब कि आप कह सकते है कि ये lens एक Canon का clone है जो के बहुत ही नफीस तरीके से बनाए गया I mean सिर्फ चन्द चीजें हैं जिनकी वज़ा से आपको ये पता चल सकता है कि ये Canon का 50mm नहीं है और उन में चीजें के यॉंगनू का नेम जो के प्रिंटीड है यहां पर फ्रेंट पर और इसके यहां पर और उसके बाद जो चीज है वो है इसका फोकल रिंग अगर आप देख सकें तो ये फोकल रिंग Canon के 1.8 50mm की तरह का नहीं है सिर्फ 2-3 डिफरेंसे हैं लेकिन अगर बॉड़ी की बात की जाए स्ट्रॉक्चर की बात की जाए तो ये एक्जक्ट Canon के 50mm 1.8 lens की तरह ही है बट ग्वेस्टन इस क्या ये lens अपनी प्राइस के मताबिक वर्ट करता है यह उससे जएदा वर्ट करता है यह उससे भी काम वर्ट करता है मजगी बात ये कि ये lens कितना चीप है I mean Canon का 50mm 1.8 आपको मार्केट से वेलेबल हो जाएगा जबके ये lens आपको सिर्फ और सिर्फ थादन फादन फादन रूपीस का मिल सकता है I think this is a pretty good choice In my opinion this is really one of the cheapest auto-focusing prime lens in the market This Yongnu 50mm 1.8 lens is almost near to Canon 50mm 1.8 in everything Everything means everything लेकिन कुछ चीज़े ऐसी है जो के मुझे यॉंगन में ज्यादा बेतर लेगी I have used the Canon 1.8 as well Yongnu के अंदर जो अपच्छर blades है वो है 7 जबके Canon के अंदर 50mm 1.8 है उसके अंदर 5 blades जिसकी वज़ा से मुझे Yongnu की capture की images बहुत ज्यादा पसंद आई क्योंके इसके 7 blades की वज़ा से इसके बुके shape बहुत ही nice है क्योंके ये 50mm 1.8 lens है that means it gives you the 50mm focal length बट ज्यादा वेतर ये है कि अगर आप इसको full frame पर use करते हैं तो आपको ये आपकी expectation के मुताबिक results बेशाए आप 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 आ आप आप लेट्स तॉक अबाउट देखे हैं वो कौन से दो विनर्स है जो के हमारी प्रीविए वीडियो में जो के निकांडी 750 का रिवियो था उसमें हम दो फ्री गिव अवे दे रहे थे और देखे हैं कि जिन लोगों ने पाटिस्वेट किया उनमें से कौन से दो विनर्स हैं जिनको फ्री गिव अवे में लेखे लाएं कॉर्चुलाइशन्स मोसन अमानत एंड एस प्रोडक्शन आप दोनों हमारे प्री गिव्ट के विनर्स हैं प्लीज अपने कंप्लीट नेम के साथ अपना नंबर और अपना मेलिंग अड्रेस जो है वो मुझे इस एमेल पर कर दोड़ी ताके आपको आप गिव्ट अपको आपके दोसर पेमिल सेंए I am really thankful to the golden edge production जिनो ने मुझे ये lense review or test केरने के लिए बेजात में मुचे ये lens review or test केरने के लिए पयजा And I am again thankful to the golden edge production for these two gifts You can buy this cheapest perfect lens just in rupees 6500 You can go to geonline.pk And I have also mentioned a link in the description You can buy this lens from here And believe me this lens really works more than its price झाल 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 झाल